Hello friends, welcome back M K knowledge group में आप सभी स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कंप्यूटर के सामान्य जानकारी के बारे में, जिसमें हम कंप्यूटर के लगभग चार वीडियो बना चुके हैं जो मंडी इंस्पेक्टर के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, जिनमें एक सौ इकसठ पद आए हुए हैं। संप्रेक्षक के एग्जाम के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है कंप्यूटर से, और पटवारी अधीक्षक में भी कंप्यूटर के महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लगभग बीस बीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगामी जो भी डाटा ऑपरेटर का एग्जाम होने वाला है उसमें भी कंप्यूटर का एक महत्वपूर्ण पार्ट होता है। और Cg vyapam में जो भी प्रीवियस में जो क्वेश्चन पूछा गया है और संभावित जो क्वेश्चन हो सकते हैं उन सभी क्वेश्चनों को इसमें अति महत्वपूर्ण प्रश्न को सम्मिलित करके यह वीडियो बनाया गया है। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चलिए हम बात करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन जो है कंप्यूटर के प्रमुख तकनीक कार्य से, और इस वीडियो में हम कंप्यूटर के प्रारंभिक ज्ञान की बात करेंगे जो इम्पोर्टेंट है। इसमें हम कंट्रोल यूनिट की बात करेंगे और इसमें इनपुट आउटपुट और CPU के बारे में महत्वपूर्ण रूप से क्वेश्चन को बनाकर लाया हूं, जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। 50 क्वेश्चन है, आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, बहुत ही अच्छी वीडियो होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है कि कंप्यूटर के प्रमुख तकनीकी कार्य में रिक्त स्थान शामिल होता है। चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, डेटा का संकलन तथा निवेशन, डेटा का संचयन, डेटा का संसाधन और इंफॉर्मेशन का निर्गमन तथा पुनर्निर्गमन, और डी दिया हुआ है ए बी सी। इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीनों सही है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर, यानी कि कंप्यूटर का जो भी महत्वपूर्ण इसमें रहता है, कंप्यूटर के प्रमुख तकनीकी कार्य में कौन-कौन सम्मिलित होते हैं? डेटा का संकलन तथा निवेशन करना, डेटा का संचयन करना, डेटा संसाधन और इंफॉर्मेशन तथा निर्गमन तथा पुनर्निर्गमन करना आदि कंप्यूटर के तकनीकी कार्य के अंतर्गत आते हैं। इस प्रकार के मेंस में लिखने के लिए भी आ जाता है। चार पॉइंट अगर आप लिख देते हैं तो दो नंबर के क्वेश्चन आपको बन जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन CPU से है। CPU से क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है हर एग्जाम में, इसका राइट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन है कि CPU के घटक हैं, कौन सा घटक है? कंट्रोल यूनिट है, मेमोरी है, एलयू है या ये सभी है। तो इसका राइट आंसर आपको बताना है। इसका राइट आंसर भी हो जाएगा डी नंबर, अर्थात सभी। यानी कि CPU का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग प्रोसेसिंग यूनिट, जिसके अंतर्गत क्या होते हैं? कंट्रोल यूनिट होता है, मेमोरी होता है, एएलयू का फुल फॉर्म होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, ठीक है। ये सभी क्या होते हैं? CPU के घटक माने जाते हैं, या घटक मतलब क्या होता है, उसके पार्ट माने जाते हैं, और उसी के द्वारा CPU हमारा कार्य करता है। CPU के कंप्यूटर के क्या कहा जाता है? मस्तिष्क भी कहा जाता है, दिमाग भी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि आउटपुट क्या है। आउटपुट क्या है, इस प्रकार से आप जानते होंगे, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी कि वह जो है संप्रेषण का कार्य करता है। संप्रेषण का मतलब क्या होता है? हमें प्राप्त करना। आउटपुट क्या है? तो आउटपुट क्या होता है? संप्रेषण, यानी कि प्राप्त होगा हमें जो भी उसकी सूचनाएं एक स्थान से दूसरे स्थान पर हम क्या करते हैं? संप्रेषण करते हैं, यानी कि प्रेषित करते हैं, उसे हम आउटपुट कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है CPU के काम रिक्त स्थान है। CPU का क्या काम होता है, कंप्यूटर में CPU का क्या काम होता है, यह जो एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। डीसीए, पीजीडीसीएम बीस प्रकार के एग्जाम में आपको बेनिफिट होने वाला है। तो यहाँ के महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो भी बन रहे हैं उन सभी क्वेश्चनों को ले हैं, तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कीजिएगा और अंत तक भी बने रहेंगे। चलिए हम बात करते हैं कि CPU के क्या कार्य हैं। इसमें पहला ऑप्शन दिया गया है अंक गणितीय परिकलन, दूसरा है दो राशियों के मानों की तुलना करना, तीसरा है कृत्रिम स्मृति में वांछित डेटा और चौथा है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, इनमें से कोई नहीं है। CPU का काम इनमें से कोई नहीं है। इसका राइट आंसर क्या होगा, CPU का इनमें से कोई नहीं, इसका राइट आंसर डी नंबर होगा। जैसा कि मैंने पहले बताया है कि CPU का काम क्या होता है, उसके कौन कौन से पार्ट होते हैं। CPU का प्रमुख कार्य देखिए इसमें दिया हुआ है। CPU का प्रमुख कार्य क्या होता है, ऑप्शन जो है आपको बताना है। चार सॉरी पांचवा क्वेश्चन है कि CPU का प्रमुख कार्य क्या है। पहला ऑप्शन है प्रोग्राम अनुदेशों पर अमल करना, दूसरा है डाटा भावी प्रयोग हेतु स्टोर करना, तीसरा है डाटा और जानकारी प्रोसेस करना और डी ऑप्शन इसका दिया है ए और सी। इसका राइट आंसर आपको बताना है। इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी कि ए और सी इसका राइट आंसर होंगे, यानी कि प्रोग्राम अनुदेशों पर अमल करना और सी यानी कि डाटा और जानकारी को प्रोसेस करना या CPU का प्रमुख कार्य होता है। तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का प्रमुख कार्य इसमें दिया गया है। ये जो होता है प्रोग्राम अनुदेशों पर अमल करता है और दूसरा इसका जो कार्य होता है डाटा और उसकी जानकारी को प्रोसेस करना, यह सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का कार्य होता है जो कंप्यूटर का मस्तिष्क दिमाग के नाम से हमसे जानते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सिक्स, यानी कंप्यूटर की क्षमता है क्या है, सीमित है, असीमित है, निम्न है, उच्च है, आपको बताना है। इसका राइट आंसर हो जाए कंप्यूटर की क्षमता अभी वर्तमान में क्या है, सीमित है। पर यदि अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट के अंतर्गत यदि हम बात करें कि मनुष्य की अगर क्षमताओं की बात करें तो वह असीमित है, लेकिन कंप्यूटर की क्षमता अभी क्या है, सीमित ही है। अभी के पश्चात यह ऐसा संभावना लगाया जा रहा है कि कंप्यूटर की क्षमता भी असीमित हो सकता है, यानी कि कंप्यूटर के जो कृत्रिम बुद्धिमत्ता का अगर प्रयोग करके कंप्यूटर को बनाया जाए तो कंप्यूटर की क्षमता भी असीमित कर सकते हैं, वो कुछ भी कर सकता है कंप्यूटर की क्षमता। पर वर्तमान समय में कंप्यूटर की जो क्षमता है वह सीमित है। नेक्स्ट हम चलें बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि कंप्यूटर में विशेषता या कार्य के निम्न में से एक नहीं है। इसका राइट आंसर आपको बताना है, यह है डेटा संकलन, बी है डेटा संचयन, सी है डेटा संसाधन और डी है डेटा का आकलन। इसका राइट आंसर आपको बताना है कि कंप्यूटर की विशेषता में से एक नहीं है, कंप्यूटर की विशेषता में से एक नहीं है, कौन सा विशेषता इसमें से नहीं है, इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी कि डेटा का आकलन करना यह विशेषता नहीं है। ठीक है, कंप्यूटर की विशेषता है डेटा का संकलन करना, डेटा का संचयन करना, डेटा का संसाधन करना। डेटा का आकलन कौन करेगा, उसके कंप्यूटर के अंतर्गत जो भी पार्ट्स होते हैं जो CPU के अंतर्गत कार्य करते हैं वो CPU का कार्य होता है, CPU की विशेषता है, यह कंप्यूटर की विशेषता के अंतर्गत नहीं आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मानव मन और कंप्यूटर की गति किसकी अधिक है। तो एक्चुअली आप लोग समझ सकते हैं कि मानव मन, मानव की गति सबसे अधिक होती है, मानव मन की गति सबसे अधिक होती है। यदि मन से हम सोचते हैं तो भी मान लीजिए दिल्ली सोच दिए तो दिल्ली पहुंच जाते हैं। इस प्रकार से मानव और कंप्यूटर की गति किसकी अधिक है, तो मानव मन की गति है। और मानव मन से भी गति अधिक किसकी है, भगवान की गति है। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी व्यवस्था के कंप्यूटरीकरण में आवश्यकता होती है एक उसको करने में दृढ़ इच्छा शक्ति की, दूसरा संबंधित वित्तीय संसाधनों की, तीसरा जनशक्ति के प्रशिक्षण की और चौथा है एक अत्याधुनिक संरचना के नीचे दिए गए कूट में सही उत्तर का चयन करिए। ठीक है, तो इसमें आपको क्या बताना है कि किसी व्यवस्था के कंप्यूटरीकरण में आवश्यकता होती है तो किस चीज़ की आवश्यकता होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सभी, यानी कि सभी चीज़ों की आवश्यकता होती है। पहला है उसको करने में दृढ़ इच्छा शक्ति की, संबंधित वित्तीय संसाधनों की, जनशक्ति के प्रशिक्षण की और एक अत्याधुनिक संरचना की भी आवश्यकता होती है किसी भी व्यवस्था में कंप्यूटरीकरण करने के लिए। यानी कि किसी व्यवस्था में हम कंप्यूटरीकरण अगर लागू करना चाहते हैं तो उसके लिए दृढ़ इच्छा शक्ति होना चाहिए, संसाधित वित्तीय संसाधनों होना चाहिए, जनशक्ति का प्रशिक्षण होना चाहिए और अत्याधुनिक संरचना को भी सम्मिलित करना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को क्या कहते हैं? बहुत ही आसान क्वेश्चन है। कंप्यूटर में जाने वाले डाटा को क्या कहते हैं? इनपुट कहते हैं। इसका राइट आंसर सी नंबर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपोनेंट के रूप में निम्न में से कौन सा होता है? ठीक है, सीपीयू में एक कंपोनेंट के रूप में कौन सा होता है इसको बताना है, यानी कि कंपोनेंट का मतलब घटक होता है, तो सीपीयू में इसमें से कौन सा घटक है, इसका राइट आंसर सी नंबर होगा। सॉरी, इसका राइट आंसर सी नंबर होगा। राइट आंसर है A L U. Arithmetic logic unit जो होता है वह क्या होता है? कंपोनेंट के रूप में होता है एक सीपीयू का। सीपीयू का एक कंपोनेंट है, इसमें कौन है? सी ए एल यू है। ए एल यू जो होता है वह सीपीयू से ही जुड़ा हुआ एक महत्वपूर्ण पार्ट होता है, जिसके द्वारा अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट जैसे सवालों को हल किया जाता है, जैसे कि रीजनिंग जैसे कुछ भी अगर समस्याएं आती हैं तो उसका कार्य जो होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट के माध्यम से ही संपन्न कराया जाता है। तो यह सीपीयू से सीधे जुड़ा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्द, आवाज़, इमेजेस और ऐसे कार्यों को अनुदित करना जिसे कि लोग सिस्टम यूनिट प्रोसेस करने वाले प्रारूप में समझ सकते हैं, उसे रिक्त स्थान के रूप में जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी कि इनपुट डिवाइस के रूप में जाना जाता है। ठीक है, यदि हम किसी भी जो शब्द है, आवाज़ या ऐसे कार्यों को अनुदित करते हैं जिससे कि लोग, जिसे लोग सिस्टम यूनिट प्रोसेस करने वाले प्रारूप में समझ सकते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? इनपुट के रूप, इनपुट डिवाइस के रूप में उसे जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर के संदर्भ में ए एल यू का तात्पर्य क्या होता है? हमने कई बार इसका जिक्र किया है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट इसका फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, कंप्यूटर के कार्य करने का सिद्धांत क्या है? तो कंप्यूटर किस कार्य पर सिद्धांत करता है? पहले इनपुट करता है, फिर उसके बाद क्या करता है? प्रोसेसिंग करता है, फिर उसके बाद क्या करता है? आउटपुट करता है। तो ये तीनों कार्य कंप्यूटर में संचालित होते हैं। पहले हमने इनपुट किया, फिर प्रोसेस हुआ, फिर आउटपुट हुआ। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नीचे दिए गए कूट के सही उत्तर का चयन करना है। उत्तरांचल में इस प्रकार से दिया हुआ है, कंप्यूटर है तो कंप्यूटर क्या है, इसमें परिभाषा दिया है। तो कंप्यूटर को क्या है, पूर्ण गोपनीयता बनाए रखने में सक्षम है। इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी कि सभी चारों सही हैं। यानी कि आप समझ सकते हैं, थोड़ा सा इसमें क्वेश्चन को अच्छे से नहीं किया गया है। तो ऐसा हम कह सकते हैं कि इसका जो राइट है, कंप्यूटर जो है पूर्ण गोपनीयता को बनाए रखने में सक्षम है, यह भी सही है। कंप्यूटर कभी कभी वायरस द्वारा संक्रमित होता है, यह भी कथन सही है। आंकड़ों के विश्लेषण करने में सक्षम है, सही है, और आंकड़ों के भंडारण करने में भी सक्षम युक्ति है। तो ये चारों ऑप्शन क्या है, सही है कंप्यूटर की दृष्टि से। तो इस प्रकार से आप विशेषता में भी इसे लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी तार्किक एवं गणितीय परिकल्पना जो कंप्यूटर द्वारा किए गए हों कंप्यूटर पर होते हैं, इसे क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर तो मैंने कई बार जिक्र किया है, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सी नंबर, यानी कि CPU के माध्यम से कार्य संपन्न होता है। ठीक है, सभी तार्किक और गणितीय परिकल्पना जो कंप्यूटर द्वारा किए जाते हैं वह कंप्यूटर में होते रहते हैं, किसके द्वारा? CPU के द्वारा। इसका राइट आंसर क्या होगा? सी नंबर, यानी कि CPU के द्वारा, यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के द्वारा ही सभी तार्किक और गणितीय परिकल्पना कंप्यूटर में संचालित होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कंप्यूटर के कार्य प्रणाली के मुख्य अवयव कौन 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 शामिल नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कंप्यूटर के कार्य प्रणाली में मुख्य अवयव में कौन शामिल नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि इंटरनेट शामिल नहीं है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर। ठीक है, कंप्यूटर के प्रणाली में, प्रणाली का मतलब यह होता है कि उसके द्वारा जो भी प्रणाली के अंतर्गत कार्य किए जा रहे हैं उसमें महत्वपूर्ण कौन सा होता है, पहले ही निवेश करते हैं इनपुट आउटपुट और CPU उसका क्या है, अवयव है, जबकि इंटरनेट एक महत्वपूर्ण अवयव इसका नहीं है, यह तो इंटरनेट की बात है। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं, कंप्यूटर का दिमाग कहलाता है, तो इसका राइट आंसर तो सभी लोग जानते होंगे, इसका राइट आंसर ये नंबर होगा। CPU को सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को कंप्यूटर का दिमाग या मस्तिष्क कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, CPU के कार्य हैं इनपुट तथा आउटपुट डिवाइस को नियंत्रित करना, डेटा के तत्कालिक रूप से स्टोर करना या निर्देशों को पढ़ना और आदेश करना, या यह सभी। तो CPU का इसमें कार्य आपको बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि CPU का सभी कार्य है इनपुट आउटपुट डिवाइस को नियंत्रित करना, डेटा को तत्कालिक रूप से स्टोर करना, निर्देशों को पढ़ना और आदेश करना, ये सभी क्या होते हैं, CPU के महत्वपूर्ण कार्य होते हैं। कंप्यूटर प्रोसेसर में निम्न भाग सम्मिलित हैं, तो कंप्यूटर प्रोसेसर में क्या सम्मिलित है आपको बताना है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर, यानी कि कंट्रोल यूनिट और अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी कंप्यूटर के प्रोसेसर में कौन सम्मिलित होता है, तो कंट्रोल यूनिट और क्या होता है, जो होता है ए एल यू, यानी कि अर्थमेटिक लॉजिक क्या होता है, CPU के महत्वपूर्ण भाग होते हैं और वे उसमें सम्मिलित होते हैं। नेक्स्ट है एटीएम क्या होते हैं। एटीएम इसका सब लोग जानते होंगे, यह बिना स्टॉप के नकदी लेन देन के लिए प्रयुक्त होता है। इसका राइट आंसर सी नंबर होगा, बिना स्टॉप की नकदी लेन देन। एटीएम ऑटोमेटेड टेलर मशीन के नाम से हम इसे जानते हैं। नेक्स्ट है कंप्यूटर क्या है, तो कंप्यूटर क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जिसके द्वारा महत्वपूर्ण कार्य संपन्न कराए जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कंप्यूटर के दिमाग को कहा जाता है, यह क्वेश्चन बार बार पूछा जा रहा है, CPU है। नेक्स्ट हम बात करेंगे डेटाबेस में रिक्त स्थान फील्ड गणना करने के लिए प्रयुक्त नंबर स्टोर करते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ए नंबर, यानी कि मेमोरी। मेमोरी को क्या करते हैं, डेटाबेस में मेमोरी जो होता है वह, सॉरी इसमें मेमोरी नहीं होगा, कंप्यूटर के दिमाग को डेटाबेस में खालिस्तान फील्ड, इसका राइट आंसर है डी नंबर यानी कि न्यूमेरिक। न्यूमेरिक जो होता है इसका राइट आंसर डी नंबर होगा यानी कि न्यूमेरिक, ठीक है। डेटाबेस में न्यूमेरिक फील्ड गणना करने के लिए प्रयुक्त नंबर स्टोर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर निम्न में से कौन सा कार्य नहीं करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कंप्यूटर जो होता है वो डी नंबर यानी कि अंडरस्टैंडिंग का कार्य अभी वर्तमान समय में नहीं करता है, क्योंकि कृत्रिम बुद्धिमत्ता जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसका सही से संचालित नहीं हो पा रहा है, इसलिए वह अंडरस्टैंडिंग की काम नहीं कर पाता है, जबकि इनपुट प्रोसेसिंग और कंट्रोलिंग का कार्य कंप्यूटर आसानी से कर पाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, मनुष्य की स्मरण शक्ति कंप्यूटर की तुलना में होती है सामान्य, उच्च, निम्न और औसत। तो मनुष्य की जो है स्मरण शक्ति वह क्या होती है? ए नंबर सामान्य होती है, जबकि कंप्यूटर कई हज़ार जीवों या करोड़ों जीवों तक भी स्मरण शक्ति को संचयित कर सकता है। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि ईडीपी क्या है, इसका राइट आंसर बताइए। ईडीपी क्या है? तो इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक डाटा, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक डेटा है। ईडीपी का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक डेटा पावर, इस प्रकार के आप याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, कंप्यूटर के भाग जो जोड़ घटाव गुणा भाग और तुलनात्मक कार्य करता है उसे क्या कहते हैं? कंप्यूटर के भाग जो जोड़ घटाव गुणा भाग और तुलनात्मक कार्य करता है वह A L U arithmetic logic unit कहलाता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर होगा, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट के माध्यम से ही संपन्न होता है। चलिए प्रमुख मेमोरी के समन्वय से कार्य होता है, तो इसका राइट आंसर सी नंबर होगा, यानी कि CPU central processing unit के समन्वय से ही कार्य कर कार्य संपन्न होता है मेमोरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी जाती है? तो कृत्रिम बुद्धि की संज्ञा उसे दी जाती है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कृत्रिम बुद्धि से वांछित डेटा। इसका राइट आंसर सी नंबर होगा, कृत्रिम बुद्धि से वांछित डेटा को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर एक ऐसा उपकरण है जो सिर्फ गणक ही नहीं बल्कि रिक्त स्थान सूचना को संसाधित करने वाला साधन भी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि ये विद्युत गणितीय और अगणितीय। इसका राइट आंसर क्या होगा? गणितीय और अगणितीय जो है सूचना को संसाधित करने वाला साधन कंप्यूटर है। रिक्त स्थान कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम है, तो इसका राइट आंसर होगा सी नंबर, यानी कि आउटपुट। आउटपुट क्या होता है? आउटपुट कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम होता है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में अधिकांश प्रोसेसिंग रिक्त स्थान में होती है। तो कंप्यूटर में अधिकांश जो प्रोसेसिंग है वो किसके द्वारा होता है? तो इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी कि CPU के माध्यम से ही होता है, ठीक है, CPU के माध्यम से होता है। कंप्यूटर में अधिकांश प्रोसेसिंग किसके माध्यम से है? तो CPU के माध्यम से होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कंप्यूटर इनपुट और आउटपुट किस बात की बात होती है तब इनपुट का संदर्भ है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर, यानी कि बी और सी इसका राइट आंसर होगा। बी और सी इसका राइट आंसर होगा। जब कंप्यूटर इनपुट और आउटपुट की बात होती है तब इनपुट का संदर्भ होता है आ, कोई भी डाटा प्रोसेसिंग, नए डाटा का इनपुट आउटपुट करना, और भी इसका होता है डाटा जिसे कंप्यूटर में प्रोसेस किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर की रचना सेल्फ में कौन सी विशेषता नहीं पाई जाती है? सारे अवयव स्वचालित रूप से काम करते हैं, इनमें से निवेश और निर्गम के लिए एक से अधिक कई विधियों का प्रयोग किया जाता है या कम गतिशीलता के संचालित होते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा सी नंबर, यानी कि यह कम गति अशुद्धता से काम करता है। कंप्यूटर की रचना शिल्प में कौन सी विशेषता नहीं पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, इसका राइट आंसर होगा, यानी कि यह कम गति अशुद्धता से काम करता है। ठीक है, यह कम गति एवं अशुद्धता से काम करता है, कंप्यूटर की यह विशेषता नहीं पाई जाती है। ठीक है, अर्थमेटिक ऑपरेशन क्या है इसके बारे में बताना है आपको, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि अर्थमेटिक ऑपरेशन में क्या होता है, जमा घटाना, जमा घटाना, गुणा और भाग होता है। अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट का मैंने जिक्र किया था, जिसमें क्या होता है, अ, सभी संख्यात्मक और रीजनिंग मैथ की गणनाएं वहाँ पर संपन्न होता है। कंप्यूटर में सूचना किसे कहा जाता है? तो यह काफ़ी आसान क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा एकत्रित डाटा को सूचना कहा जाता है। कंप्यूटर में एकत्रित डाटा को क्या कहा जाता है? सूचना कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ होता है डी नंबर, यानी कि वाणिज्यिक उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वाणिज्यिक उपयोग के लिए जानकारी प्राप्त करना डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ होता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? D number. नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में डेटा किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कंप्यूटर में डेटा जो होता है सभी को कहा जाता है। इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी संख्या को, चिन्ह को और दी गई सूचनाओं को भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, सीपीयू का वह भाग जो अन्य सभी कंप्यूटर कंपोनेंट की गतिविधियों को कोऑर्डिनेट करता है वह कहलाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी कंट्रोल यूनिट। कंट्रोल यूनिट कहलाता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कंट्रोल यूनिट होता है जो कंप्यूटर की गतिविधियों को नियंत्रित करता है या कोऑर्डिनेट करता है। सीपीयू क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सीपीयू जो होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ठीक है, सीपीयू क्या होता है? इसका सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है। ठीक है, इसका याद रखेंगे सी नंबर, यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का हम बात करेंगे। वीडियो एवं कीबोर्ड संपर्क के बीच स्थापित होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वीडियो और उसका संचालित का सी नंबर इसका राइट आंसर होगा, यानी कि सीपीयू के द्वारा ही वीडियो और कीबोर्ड के संपर्क के बीच उनके आ, क्या होता है स्थापित होते हैं। और कंपेयर, कंपेयर क्या होता है? इसका राइट आंसर होता है कंपेयर जो होता है वह कंपेयर क्या होता है? अर्थमेटिक लॉजिक का ही काम होता है। कंपेयर करना, किसी भी चीज़ को कंपेयर करना होता है तो वह अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट के माध्यम से ही संचालित होता है। तो इसका राइट आंसर ए नंबर होगा, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट है। कंप्यूटर का नियंत्रण भाग कहलाता है, तो इसका राइट आंसर सी नंबर होगा, यानी कि सीपीयू। सीपीयू के माध्यम से ही कंप्यूटर में संपूर्ण कार्य संचालित होता है और उसके द्वारा ही कंट्रोल का कार्य भी संपन्न होता है। एक है कंप्यूटर प्रोसेसर द्वारा रिक्त स्थान इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए जाते हैं, तो कंप्यूटर प्रोसेसर द्वारा क्या होता है, इसका डी नंबर राइट होगा, यानी कि डेटा इंफॉर्मेशन में क्या होता है परिवर्तित किया जाता है, इसका डेटा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का दिमाग होता है उसे रिक्त स्थान भी कहा जाता है। माइक्रो प्रोसेसर जो होता है वह दिमाग कहलाता है कंप्यूटर का, इसका उसे माइक्रोचिप भी कह सकते हैं या कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण खाली स्थान द्वारा किया जाता है, तो इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, यानी कि इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण क्या होता है, CPU द्वारा होता है, यानी सॉरी इसका डी नंबर राइट होगा, यानी कि CPU द्वारा ही होता है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के माध्यम से जो भी इनपुट दिया जाता है वह कंप्यूटर में प्रोसेसिंग होता है, उसके बाद आउटपुट के रूप में वह रूपांतरण किया जाता है या प्रोड्यूस करते हैं। नेक्स्ट हम क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि रिक्त स्थान कच्चे तथा बताता है, जबकि खाली स्थान से डेटा अर्थपूर्ण बन जाता है, तो इसका राइट आंसर बी नंबर होगा। डाटा जो होता है कच्चे तथा <clears throat> कच्चे तथ्य बताता है, जबकि क्या होता है सूचना से डाटा अर्थपूर्ण बन जाता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर, इसका राइट आंसर हो जाएगा डाटा और सूचना वहाँ पर रिक्त स्थान में भरा जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर के सभी भागों के बीच सामंजस्य स्थापित करता है, ये रिपीट क्वेश्चन है, इसका बी नंबर राइट होगा, कंट्रोल यूनिट के माध्यम से संचालित किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कंप्यूटर में जाने वाला डेटा को कहते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को क्या कहते हैं, इनपुट कहते हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर, यानी कि इनपुट कहा जाता है कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को। इसी प्रकार के नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। हमारे टेलीग्राम group M K knowledge group को आप सब्सक्राइब कीजिए, वहाँ पर आपको PDF अवेलेबल होता है और भी इंफॉर्मेशन आपको हमारे M K knowledge group Telegram पर मिलता है, तो प्लीज़ आप कीजिएंगे। और हमारे जो आई बटन में जो कंप्यूटर के से संबंधित और भी क्वेश्चन आ रहे हैं और भी वीडियो आ रहे हैं, प्लेलिस्ट में और भी वीडियो बने हुए हैं, आप उसे भी देखिए, निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।